नमस्ते बच्चों, हम हिंदी सुलभ भारती छठी कक्षा की उपहार पढ़ रहे तो देखिए, उपहार इस पाठ आगे जाने से पहले हम क्या करेंगे, हमने क्या पढ़ा है यह याद करेंगे। तो देखिए, एक गांव में एक ऋत्विक नाम का लड़का था जिसे पुस्तक मेला देखने जाना चाहता था, लेकिन उसकी माँ ने उसे मना कर दिया। तो देखिए, तभी वहाँ वह रूठ कर एक पेड़ के नीचे जा बैठता है। तब वहाँ पर एक परी आती है और वह क्या करती है, उसे कहती है कि मैं तुम्हारी मदद करने के लिए ही आई हूँ। तो देखिए, वह परीक्षा ले लेने वाली थी तो उसने पूछा था, यानी किसने, ऋत्विक ने, कि कौन सी परीक्षा। तो देखिए, परीक्षा बता दी तो वह क्या परीक्षा कहलाएगी, ऐसे परी ने कहा है। तो देखिए आगे, ठीक है, ऐसा कहकर ऋत्विक वहाँ से चला गया। अभी वह कुछ दूर ही गया था कि उसे रास्ते में गिरी हुई एक पोटली मिली। ऋत्विक को यह विश्वास हो गया कि लाल रंग की इस मखमली पोटली में कोई कीमती चीज़ होगी। उसने उसे खोलना चाहा, फिर सोचने लगा, जब यह मेरी नहीं है तो इसे खोलने का मेरा हक नहीं है। ऋत्विक ने पोटली नहीं खोली। तभी किसी की आवाज़ उसके कानों पे पड़ी, बेटा मेरी पोटली गिर गई है रास्ते में, क्या तुमने देखी है? तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, परी कहती है कि मैं तुम्हारी परीक्षा लेनी ले लेना चाहती हूँ। तो देखिए, यह बात जब ऋत्विक मान्य करता है और वहाँ से चल उठ लेता है, तो तभी क्या कहता है, वह जाते हुए तो उसे रास्ते में क्या मिलती है, एक पोटली मिलती है। तो देखिए वह किस तरह की है पोटली, कि लाल और मखमली है, उसका रंग लाल है और वह मखमली पोटली है। और वह उसे क्या लगता है, वह पोटली देखकर कि इसमें कोई कीमती चीज़ होगी, कीमती यानी अमूल्य, अनमोल। तो देखिए उसने उसे खोलना चाहा, फिर सोचने लगा। तो देखिए यहाँ पर वह सोच रहा है कि क्या सोच रहा है, जब यह मेरी नहीं है तो इसे खोलने का मेरा हक नहीं है। तो देखिए कितनी अच्छी बात यहाँ पर है। तो ऋत्विक छोटा है लेकिन कितना सच्चा है। तो देखिए उसका उसे सोचने लगता है, यानी उसे पहले क्या लगता है कि ये खोलूं, लेकिन फिर सोचता है कि ये मेरी नहीं है तो मेरा खोलने का हक भी मेरा नहीं है। तो देखिए यही हमें इस पाठ से सीखना है बच्चों। देखिए तो देखिए तभी उसके कानों पर एक आवाज़ आती है। तो क्या आवाज़ आती है कि मेरी पोटली गिर गई है रास्ते में, क्या तुमने देखा है? तो देखिए बेटा पोटली गिर गई है तो तुमने देखा है क्या, ऐसे उसके कानों पर आवाज़ आती है। ऋत्विक ने पूछा किस रंग की थी? लाल रंग की, राहगीर ने बताया। देखिए राहगीर यानी कौन, मुसाफिर, यात्री।
पैसेंजर यानी आने जाने वाले। तो देखिए, और कोई पहचान बताओ। तो देखिए, ऋत्विक भी होशियार है तो वो क्या कहता है, किस रंग की थी? तो राहगीर ने बताया लाल रंग की। तो फिर भी वह क्या पूछता है, और कुछ पहचान बताओ। तो ऋत्विक ने राहगीर से पूछा, कहा उस पर एक परी का सुनहरे रंग में चित्र बना है, राहगीर का जवाब था। देखिए, राहगीर भी होशियार है तो राहगीर क्या कहता है कि उस पोटली के, लाल पोटली के ऊपर एक सुनहरे रंग में परी का चित्र बना हुआ है। ऋत्विक ने अपनी थैली से जब वह पोटली निकाली तो उस पर छपा परी का चित्र चमकने लगा। तो देखिए, ऋत्विक ने वह पोटली राहगीर को दे दी। तो देखिए, यहाँ पर एक चित्र है। तो देखिए, वह पोटली क्या करता है, दे रहा है और वहाँ पर एक सुनहरे रंग वाले परी का चित्र भी है। तो देखिए, आगे बढ़ेंगे। सुबह उठकर वह वहीं पहुँचा। वही यानी कहाँ पर? वही यानी जहाँ पहले बैठा था वहाँ पर। तो देखिए, जहाँ उसे परी मिली थी, देखा तो वहाँ कोई नहीं था। वह बैठ गया। उसकी आंखों के सामने वही लाल रंग की पोटली दिखाई देने लगी। तभी तेज प्रकाश फैला, सामने परी खड़ी थी। तो देखिए, सुबह उठकर वह फिर से क्या करता है, जहाँ पर वो गया था पहले दिन वहीं जाकर बैठता है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था। लेकिन उसे कल जो हुआ है तो वह याद आ रहा था कि रास्ते में एक लाल पोटली गिर गई थी, तो वही उसे याद आ रहा था। तो देखिए, तभी वहाँ पर रोशनी फैलती है यानी प्रकाश फैलता है और सामने कौन खड़ी होती है, परी खड़ी होती है। देखिए, यहाँ पर परी खड़ी है सामने ऋत्विक के। परी के दोनों हाथ पीछे थे। परी ने पूछा, कैसे हो? ठीक हूँ, ऋत्विक ने जवाब दिया। तभी परी ने कहा, अपनी आंखें बंद करो, मैं तुम्हें इनाम दूंगी। किस बात का? ऋत्विक ने पूछा। तो देखिए, परी वहाँ पर आती है और क्या कहती है कि अभी तुम तुम्हारे आंखें बंद कर लो। परी के दोनों हाथ पीछे थे और परी पहले परी पूछती है ऋत्विक से कि तुम कैसे हो, तो जवाब क्या आता है कि मैं मैं ठीक हूँ, अच्छा हूँ। तभी वह क्या कहती है, मैं तुम्हें इनाम देने वाली हूँ। इनाम यानी पुरस्कार, प्राइज़, तो उपहार देने वाली हूँ। किस बात का? ऋत्विक ने पूछा। तो देखिए, तुम उत्तीर्ण हो गए इसलिए, परी बोली। तो देखिए, वह पास हो गया है, सफल हो गया है इसलिए। परी की बात ऋत्विक की समझ में नहीं आ रही थी।
उसने आंखें बंद कर ली। परी ने उसके दोनों उसके हाथों में एक मखमली थैली पकड़ा दी। ऋत्विक ने देखा तो हैरान रह गया। यह तो वही पोटली थी जो उसने राहगीर को दी थी। परी ने कहा, कल मैंने ही तुम्हारी ईमानदारी की परीक्षा ली थी। वह राहगीर भी मैं ही थी, इसलिए मैं तुम्हें यह इनाम दे रही हूँ। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर वह राहगीर कौन था? तो वह राहगीर परी थी। तो देखिए क्या कह रही है परी कि मैंने जो परीक्षा ली थी, तो आपको भी समझ में आ गया होगा कि परीक्षा कैसी थी कि राह में एक पोटली रखी गई थी, तो ऋत्विक की ईमानदारी की परीक्षा ली गई थी, तो उसमें वह पास हो गया था। समझ में आ गया? चलिए आगे। परी ने ऋत्विक को समझाया, ईमानदार व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु की कमी नहीं होती। जाओ, अब तुम्हें मनचाही वस्तु मिलेगी। तो देखिए परी उसे समझाती है। देखिए सही है ना कि ईमानदार होने से ही उसे इनाम मिला है, वो भी सुनहरे पोटली है ना। तो देखिए कभी भी हम ईमानदार होंगे जब भी, तो हमें क्या मिलेगा? सफलता मिलेगी। तो जीवन में किसी वस्तु की कमी भी नहीं होगी। तो देखिए जाओ, अब तुम्हें मनचाही वस्तु मिलेगी, ऐसा आशीर्वाद किसने दिया है? परी ने दिया है। किससे? ऋत्विक को। ऋत्विक के पास शब्द नहीं थे जिनसे वह परी को धन्यवाद देता। खुशी से उसकी आंखें भर आई। तो देखिए खुशी से उसके आंखें भर आई थी, क्योंकि क्या हुआ था? परी ने उसे इनाम दिया था। तो देखिए परी के सॉरी ऋत्विक के पास शब्द नहीं थे, तो आंखों से पानी बहने लगा। किस लिए? खुशी से। लाल मखमली पोटली ऋत्विक ने अपनी माँ को दी। उसकी समझ में यह नहीं आ रहा गया कि उसका बेटा उसे क्या दे रहा है। जब माँ वह पोटली खोलने लगी, देखिए लाल मखमली पोटली ऋत्विक ने किसे दी है? माँ को दी है। पहले उसने खोला है क्या? नहीं, लेकिन उसके माँ को भी ये समझ में नहीं आया कि उसका बेटा उसे क्या दे रहा है। जब वह खोलने लगी तब क्या हो रहा है? पोटली कई गुना बड़ी हो गई। तो देखिए बड़ी हो गई वह पोटली। उसमें से सुंदर सुंदर पुस्तकें बाहर निकल आई। पुस्तकों का ढेर देखकर माँ चकित रह गई। देखिए माँ चकित रह गई यानी आश्चर्य होना। तो उसमें से क्या बाहर आ रहे थे? पुस्तकें बाहर आ रहे थे। तो वह देखकर उसकी माँ चकित रह गई, दंग रह गई। माँ के पूछने पर ऋत्विक ने सब कुछ बता दिया। तो देखिए माँ माँ को कुछ पता नहीं था, तो ऋत्विक ने सब कहानी माँ को बता दी है। अब ऋत्विक ने मित्रों के लिए अपनी बहन कृतिका की सहायता से खोला। तो देखिए, मदद से, किसके मदद से? बहन के, बहन का नाम है कृतिका के मदद से उसने एक अपने मित्रों के लिए पुस्तकालय खोला है, यानी लाइब्रेरी। वहाँ सभी बच्चे आकर अपनी मनपसंद पुस्तकें पढ़ने लगे। उनको पूरा गांव पुस्तक मित्र के नाम से जानने लगे। तो देखिए, ऋत्विक और कृतिका को सब लोग क्या, गांव के लोग पुस्तक मित्र से जानने लगे। ऋत्विक ने पुस्तकालय को ही अपने जीवन का ध्येय बना लिया। उसका सारा समय पुस्तकों के बीच। देखिए, यहाँ पर आपको चित्र दिखा रही हूँ, बहन है और यह ऋत्विक है, दोनों मिलकर पुस्तकालय चला रहे हैं। तो देखिए, बीतने लगा। एक दिन पुस्तक पढ़ते पढ़ते ऋत्विक की आँख लग गई। आँख लगना, नींद आ जाना। देखता क्या है कि पुस्तकें उससे बातें करने लगी। उससे एक पुस्तक ने पूछा, ऋत्विक, अगर तुम अपने जीवन में बड़े आदमी बनोगे तो क्या तुम हमारा साथ छोड़ दोगे, हमें भूल जाओगे? ऋत्विक ने कहा, नहीं नहीं, अब तो तुम ही मेरे साथी हो, मित्र हो। तभी किसी ने दरवाजे की घंटी बजाई और उसकी नींद टूटी। जागने पर देर तक सोचता रहा कि आगे चलकर वह बड़ा सा पुस्तक भंडार खोलेगा। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर वहाँ वह नींद में है और उसे पुस्तक उससे बातें कर रहा है। तो देखिए, इस पाठ से हमें क्या सीख मिलती है कि ईमानदार से कार्य करने को ही क्या होता है, सभी कुछ हासिल होता है। हमेशा मनुष्य को क्या करना है, सत्य की राह पर ही चलना है। जो वस्तु हमारी नहीं है उसका मोह करना ठीक नहीं है। दूसरों की मदद करना सच्चा मनुष्य धर्म कहलाता है। तो देखिए, कहानी में बताए गए इस ऋत्विक की कहानी जो है वह सभी बच्चों के लिए क्या है, एक अच्छा है। तो देखिए, समान हमें भी पुस्तकें पढ़ना है, किसके समान, ऋत्विक के समान। तो उन्हें इकट्ठा करना है और वह सहज कर शौक के तौर पर हमें रखना चाहिए। ईमानदारी और लगन से कार्य करने पर ही मनुष्य को क्या हासिल होता है, सफलता हासिल होता है। और जीवन में सफलता की कुंजी ही बहुत बड़ी होती है। तो धन्यवाद बच्चों।